नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सब हम लोगों के साथ Gyanalay चैनल पर EMRS Hostel Warden परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। हम लोग जो है अभी शुरुआत ही किए हैं, अपने तैयारी की शुरुआत कर चुके हैं, जिसमें हम लोगों ने पैटर्न पढ़ लिया है, एग्जाम का पैटर्न पढ़ लिया है, कितने क्वेश्चन होंगे, कितने घंटे में सॉल्व करने होंगे, वो सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। हम लोग अब डिस्कस कर रहे हैं सिलेबस के बारे में। छः सब्जेक्ट हैं, जिसमें से हमने तीन सब्जेक्ट के सिलेबस के बारे में डिटेल में पढ़ लिया है। चौथा जो टॉपिक है या जो सब्जेक्ट है वो है पॉक्सो, या फिर जो चिल्ड्रन रिलेटेड या चिल्ड्रन सेफ्टी रिलेटेड जो एक्ट भारत में बने हुए हैं उनसे कुल दस क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। छोटा सा टॉपिक है, कुछ एक्ट सेलेक्टेड चुनिंदा कुछ एक्ट या अधिनियम जो है भारत में बने हों उनसे रिलेटेड कुछ टेन क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये चिल्ड्रन सेफ्टी से इसलिए इसको शामिल किया गया है कि हॉस्टल वार्डन क्या है, एक छात्रावास है, छात्रावास में बहुत सारे बच्चे होंगे, बच्चियां होंगी, उनकी सुरक्षा, उनकी देखभाल, उनके खाना, उनके रहने, उनके पहनने, सारी चीज़ों के लिए जो जिम्मेदार व्यक्ति होगा वो है छात्रावास अधीक्षक, जिसे आप इंग्लिश में हॉस्टल वार्डन कहते हैं। ये पद काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी प्रभावशाली है और बहुत सारी इसमें सैलरी भी अच्छी है, सारी चीज़ें हैं जिसकी तैयारी आप लोग कर रहे हैं। उम्मीद करेंगे कि आप लोग अगर सही से तैयारी करेंगे तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। फिलहाल हम जो सब्जेक्ट चार के जो टॉपिक्स हैं जिसको हमें पढ़ना है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। पहला जो टॉपिक है वो है prohibition of child marriage act 2006, यानी बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 में बना था, उसको पढ़ना है। पढ़ना मोटा मोटा हमें ये है कि ये अधिनियम कब बना था, क्यों बना था, किस लिए बना था। तीन चार चीज़ें पढ़नी है, बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी हमें उसकी बेसिक जानकारी होनी चाहिए ताकि एग्जाम में कुछ भी पूछे, किसी भी लेवल से पूछे तो हम उसको सॉल्व करने में सक्षम हों। दूसरा जो टॉपिक है वो है पॉक्सो, जो इस नाम से ये टॉपिक की शुरुआत हुई है वो है पॉक्सो। पॉक्सो मतलब prevention of children from sexual offences, यानी जो है बच्चों को लैंगिक अपराध से बचाने के लिए 2012 में एक अधिनियम बना था कि जो नाबालिग बच्चे हैं, बच्चियां हैं, उनको कैसे रेप से या फिर छेड़छाड़ से बचाया जाए, या फिर अगर इस तरह का कोई अपराध करता है तो उसके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाएगी, वो पॉक्सो एक्ट 2012 में दिया हुआ है। इसके लिए एक अलग से रूल 2020 में बनाया गया था जिसे पॉक्सो रूल 2020 कहते हैं। इसमें थोड़ा सा कुछ संशोधन किए गए थे, कुछ नियम बनाए गए थे जो इसमें शामिल हैं। बहुत बड़ी चीज़ है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। जब हम इसको आगे पढ़ेंगे तो इसको हम डिटेल में पढ़ लेंगे कि क्या है, कब बना था, क्यों बना था और किस लिए बना था। जो तीसरा टॉपिक है वो है चाइल्ड लेबर एक्ट 1986, बहुत पुराना एक्ट है, 1986 में बना था। ये है बाल श्रम प्रतिषेध अधिनियम, इसे हिंदी में कहते हैं, यानी बच्चों को जो है बाल श्रम से कैसे बचाया जाए, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नाबालिग को किसी खतरनाक काम में लगाना गैरकानूनी है। अगर कोई फैक्ट्री वाला, कोई दुकान वाला या कोई भी ऐसा व्यक्ति जो इनको जो है लेबर के रूप में यूज करता है, खतरनाक काम में लगाता है, उसके विरुद्ध दंडात्मक कार्रवाई की जाती है। इसी अधिनियम के तहत उस वो कार्रवाई होती है। चौथा जो टॉपिक है इसमें है इमोरल ट्रैफिक प्रिवेंशन बिल 2006। 2006 में एक बिल आया था जिसे इमोरल ट्रैफिक प्रिवेंशन बिल के नाम से जाना जाता है। इसमें क्या है कि अनैतिक मनुष्यों के अनैतिक व्यापार पर रोक लगाया गया है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, बच्चों को एक देश से दूसरे देश ले जाके बेच दिया जाता है, बच्चियों को बेच दिया जाता है, उनसे अलग अलग काम कराए जाते हैं। उसके लिए बिल बनाया गया था 2006 में। इसकी चर्चा हम आगे जब डिटेल में जब सिलेबस ये कंप्लीट हो जाएगा, जब हम पढ़ना शुरू करेंगे तब उसमें हम डिस्कस करेंगे। पांचवा जो टॉपिक है जो वो है commission for protection of children right act 2005। 2005 में बच्चों का जो बाल अधिकार है उसके संरक्षण के लिए एक कमीशन बनाया गया था। उस कमीशन से संबंधित एक एक्ट बना था 2005 में, जिसे हमें इस टॉपिक में पढ़ना है। हमारा जो छठवां टॉपिक है वो है आर टी ई 2009, यानी जो बच्चों के लिए बनाया गया था फ्री और निःशुल्क शिक्षा के लिए, यानी राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2009 में बना था, उसके बारे में पढ़ना है। बच्चों को जो जो भी बच्चे होते हैं उसके उनके लिए सरकार जो है निःशुल्क और फ्री शिक्षा की व्यवस्था करेगी, ये इस एक्ट में मोटा मोटा बताया गया है। सातवां टॉपिक है क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट 2013, जो भारत का सीआरपीसी आईपीसी है। बच्चों के लिए कुछ स्पेशल प्रोविजन उस एक्ट में किए गए हैं जो 2013 में अमेंडमेंट यानी संशोधन किया गया था, वो भी इस टॉपिक में शामिल किया गया है। नौवां आठवां टॉपिक है चाइल्ड पॉलिसी का। सरकार जो है बच्चों के लिए अलग अलग पॉलिसी बनाती है, नियमावली बनाती है, उसको भी हमें पढ़ना होगा। नौवां टॉपिक है इसमें national charter for children. Children के लिए चार्टर बने हुए हैं, राष्ट्रीय लेवल पर एक चार्टर बना हुआ जिसको हमें इस टॉपिक में पढ़ना है, जिससे क्वेश्चन हो सकते हैं। दसवां टॉपिक है चाइल्ड मोर्टिलिटी रेट, जिसको सी एम आर कहते हैं, यानी बाल मृत्यु दर रेशियो। ये भी पढ़ना होगा क्योंकि बच्चों के बारे में ही हमें सारी जानकारी होनी चाहिए। कितने बच्चे पे एक हज़ार बच्चों पे कितना जिंदा रह रहे हैं, कितना मर रहे हैं, मर जाते हैं, उसको हमें भी जानना जरूरी है। इंडिया में कितनी रेट है ये चाइल्ड मोर्टिलिटी रेट, यानी बाल मृत्यु दर भारत में कितनी है, किसी प्रदेश में कितनी है, ये सारी चीज़ें हमको जाननी होगी। ग्यारहवां और अंतिम टॉपिक है वो है जेंडर रेशियो का, यानी लिंगानुपात की जानकारी भी इसमें पूछी जाएगी। ये ग्यारह टॉपिक हैं, ग्यारह टॉपिक में से कुल दस प्रश्न इस सिलेबस से पूछे जाएंगे। बहुत टॉपिक तो ज़्यादा है लेकिन बहुत छोटे-छोटे टॉपिक हैं, छोटी-छोटी बातें इसमें ध्यान रखनी है। अगर थोड़ा ध्यान से पढ़ा जाएगा तो हमें लगता है कि दस में से दस क्वेश्चन इसमें हल किए जा सकते हैं।